हाँ जी, good evening and welcome to StudyIQ IAS। StudyIQ IAS के एथिक्स डिलेमा सेशन में आप सबका स्वागत है। मुझे उम्मीद है कि आप सब लोग जुड़ चुके होंगे। दोस्तों, इस सेशन में हम जीएस पेपर 4 को लेकर डिस्कशंस करते हैं। हम बात करते हैं केस स्टडीज़ की, हम बात करते हैं, अ, फिलोसोफर्स की, हम बात करते हैं बहुत ही इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल्स की, जो कि ना केवल एथिक्स के जीएस पेपर 4 में बल्कि एसए में और बाकी के जीएस के जो पेपर्स हैं उनमें भी हमारी मदद कर सकते हैं। आज का हमारा सेशन कुछ उसी तरह का सेशन रहेगा जहां हम एक बहुत ही इंपॉर्टेंट केस स्टडी डिस्कस करेंगे। हम देखेंगे कि किस तरह से एक आईएएस ऑफिसर ने ना केवल हजारों जानें बचाई बल्कि पूरे देश में एक मिसाल कायम की कि अगर आप चाहें तो इमरजेंसी से या इमरजेंसी सिचुएशन से बहुत ही एफिशिएंटली लड़के एग्जाम्पल सेट कर सकते हैं। सो, आज का हमारा जो मॉडल रहेगा वो महाराष्ट्र के एक डिस्ट्रिक्ट से जुड़ा हुआ है जहां पर एक आईएएस ऑफिसर ने मिसाल कायम की। महाराष्ट्र का ये जो डिस्ट्रिक्ट है इसे कहा जाता है nandurbar district. वहां का मॉडल आज हम डिस्कस करने वाले हैं। सो I hope कि आप सब लोग जुड़ चुके होंगे। चलिए, so I welcome you all. आप सब लोग जुड़ चुके हैं। अ, अश्विनी, नागेश, ओके, राठौड़, अ, विभू, अ, दुर्बजीत। चलिए, सो आज का हमारा ये सेशन शुरू करते हैं। सो ये जो ऑफिसर हैं ये एक डॉक्टर हैं। डॉक्टर बनने के बाद इन्होंने, अ, आईएएस क्लियर किया और इन्होंने अपनी प्रोफेशनल नॉलेज का बहुत ही बढ़िया तरीके से इस्तेमाल किया। और जो कोविड के समय में इनकी स्ट्रेटजी है वो सबके लिए एक लेसन है, हमें भी वो देखनी चाहिए कि किस तरह से प्री प्लानिंग करके आप ना केवल डिस्ट्रिक्ट में बल्कि पूरी स्टेट में लोगों को सिर्फ प्रेरणा ही नहीं बल्कि लोगों की मदद भी कर सकते हो। सो ये आज हम यहाँ पर देखने वाले हैं। चलिए, उससे पहले मैं आपको बताना चाहता हूं कि भाई आज आखिरी डेट है। अगर आप 2022, 2023 या फिर 2024 के लिए तैयारी कर रहे हैं तो आज आखिरी डेट है। अपने आप को दिवाली का एक बहुत ही बढ़िया सा तोहफा देने का ये समय है। नॉलेज से बढ़िया तोहफा कुछ हो नहीं सकता। So if you want to prepare for 23, 24 efficiently and effectively, आपको ये हमारा LIVE Foundation Batch ज्वाइन करना चाहिए। आप अगर ये करना चाहें तो चांद लाइव का कोड इस्तेमाल कर सकते हैं और इसे डिस्काउंटेड प्राइस पे पा सकते हैं। चलिए अब बात करते हैं पीपीटीज एंड पीडीएफ्स की। तो मैं आपको वो सभी पीपीटीज पीडीएफ्स इस चैनल पे भेजता हूं, आप यहां से डाउनलोड कर सकते हैं। और ये टेलीग्राम चैनल है, इसे आप ज्वाइन कर सकते हैं। आपके मैसेजेस यहाँ पे मुझे मिलते रहते हैं। ये जो आज मॉडल मैं डिस्कस कर रहा हूँ ये आप ही में से एक स्टूडेंट के द्वारा, अंकिता बिष्ट के द्वारा भेजा गया ये मॉडल है। सो I thank हर, आपने ये मॉडल हमें कहा, सजेस्ट किया, सो मैं आज वो आपके साथ यहाँ पे डिस्कस कर रहा हूँ। Thank you Ankita. Now सबसे पहले बात करते हैं nandurbar की। एक ट्राइबल डिस्ट्रिक्ट है महाराष्ट्र में, जहां पर 75% ऑफ द पॉपुलेशन जो है वो ट्राइबल पॉपुलेशन है। उस डिस्ट्रिक्ट की आज हम बात करने वाले हैं। हम सब जानते हैं कि फर्स्ट वेव आया कोविड का। फर्स्ट वेव में जो एक दिन का कोविड के केसेस निकल कर आ रहे थे, खास करके अगर हम nandurbar district की बात करें तो वो लगभग 100 से 150 केसेस पर डे निकल कर आ रहे थे। जब सेकेंड वेव आता है तो सेकेंड वेव फर्स्ट वेव से भी ज्यादा खतरनाक थी और जो 100 टू 150 केसेस निकल कर आ रहे थे nandurbar में एवरी डे के कोविड केसेस निकल कर आ रहे थे, वो लगभग 1200 से 1500 के बीच में पहुंच जाता है। यानी कि जो सेकेंड वेव थी it was almost around 10 times heavier और 10 times taking toll on the lives of people. So इस बैकग्राउंड में हमें ये पूरी स्टोरी समझनी है। नाउ nandurbar, जैसे कि मैंने कहा कि एक ट्राइबल इनहेबिटेड रीजन है, महाराष्ट्र का डिस्ट्रिक्ट है, और जैसे कि बाकी सारा देश कोविड से जूझ रहा था, nandurbar भी पहली कोविड की वेव में कोविड से बहुत ही बुरी तरह से जूझता है। इसमें हमें देखने को मिलता है कि कोविड ने जब सेकेंड वेव आती है कोविड की, उस सिचुएशन में सेकेंड वेव आने से पहले ही पूरी की पूरी पिक्चर पलट जाती है। फर्स्ट वेव खत्म होने से पहले ही सेकेंड वेव की तैयारी शुरू हो जाती है। इकलौता ऐसा डिस्ट्रिक्ट हमें देखने को मिलता है जिसमें फर्स्ट वेव अभी खत्म नहीं हुई, लेकिन सेकेंड वेव के लिए प्रिपरेशन पहले ही शुरू हो जाती है और वो प्रिपरेशन ने, टाइमली प्रिपरेशन ने पूरी की पूरी पिक्चर बदल दी। आज हम वो पूरी की पूरी स्ट्रेटेजी को डिस्कस करेंगे, वो पूरे के पूरे कदम जो उठाए गए इन आईएएस ऑफिसर के द्वारा वो हम देखेंगे, और किस तरह से जो हम अपनी केस स्टडीज में पढ़ते आए हैं जब वो जमीन पर लागू होता है तो उसका क्या बेहतरीन रिजल्ट निकलता है वो आज हम देखने वाले हैं। ठीक है, चलिए। सो मैंने आपको बताया कि किस तरह से nandurbar ने एक ऐसे डिस्ट्रिक्ट के रूप में अपनी पहचान कायम की जो कि ना केवल खुद के लोगों की जान बचाता है बल्कि आसपास की स्टेट्स जैसे कि गुजरात, मध्य प्रदेश, यहां से आने वाले पेशेंट्स तक की यहां पे जान बचाई गई। और सेकेंड वेव में जहां पर हमने कहा कि 1200 से 1500 एवरेज पर डे केसेस इस डिस्ट्रिक्ट में निकल रहे थे, वहां पर इन्होंने ना केवल अपने लोगों की जान बचाई बल्कि over the period of time हमें यह देखने को मिलता है कि इन्होंने अपना जो कोविड लोड था वो 30% के दर से शेड भी किया, यानी कि अपना जो कोविड परसेंटेज था बाकी डिस्ट्रिक्ट की के जो कंपैरिजन में उसे इन्होंने कम भी करके दिखाया। कैसे, वो आज हम समझेंगे। ये पूरी की पूरी कहानी का जो श्रेय है वो जाता है a doctor turned bureaucrat doctor Rajendra Bharud को। डॉक्टर राजेंद्र भरूद, इनका जन्म भी, इनका जो पूरा का पूरा स्कूलिंग है वो nandurbar district में ही हुआ है। nandurbar district में इनका ट्राइबल फैमिली में जन्म हुआ। इनके जन्म से पहले ही इनके फादर की डेथ हो जाती है और इनकी जो मदर थी, जो इनकी मदर हैं, वो एक लेबरर थी, यानी कि वो रोजमर्रा की मजदूरी करके अपना घर चलाती थी।
इन्होंने एमबीबीएस जैसे तैसे सरकार की स्कॉलरशिप पे किया और उसके बाद इनके पास एमडी करने के पैसे नहीं थे, इनके फॉर्म नहीं ये भर पाते हैं और बाय चांस ये एमडी क्योंकि पैसे नहीं थे तो ये क्या करते हैं कि अपना रास्ता बदलते हैं और यूपीएससी की तैयारी करते हैं। 2013 के आईएएस बैच के ऑफिसर हैं, यूपीएससी बैच के ऑफिसर हैं 2013 के, और इन्होंने अपनी जो एजुकेशन थी उसका कमाल कर दिखाया। जो सरकार ने इनको स्कॉलरशिप देकर पढ़ाया, इन्होंने एक ही बार में उसका सारा रिटर्न कर दिया, ये कहना गलत नहीं होगा। खैर, सो, क्योंकि ये डॉक्टर थे, सो इन्होंने अपनी जो नॉलेज थी एज अ डॉक्टर उसका भरपूर फायदा उठाया, जो कि हमें इनके केस में आज देखने को मिलेगा। चलिए नाउ nandurbar की अगर हम फर्स्ट के कोविड वेव की बात करें, क्योंकि हम सब जानते हैं कि अचानक से कोविड की डिक्लेरेशन होती है, अचानक से आ, मार्च में प्रधानमंत्री ने कहा कि लॉकडाउन होगा। जब हम उस सिचुएशन की बात करते हैं तो हमें देखने को मिलता है कि कोई रेडी नहीं था, कोई भी डिस्ट्रिक्ट जिसके पास अगर हेल्थ फैसिलिटी की बात करें तो ऐसा हेल्थ फैसिलिटी हमें देखने को नहीं मिलती है। तो वैसा ही कुछ हाल nandurbar का भी था। फर्स्ट वेव के समय में इन्हें भी ऑक्सीजन के लिए गुजरात जैसे जो स्टेट्स हैं, वहां पे सूरत जैसे जो शहर हैं, उन पे डिपेंडेंट रहना पड़ा था, वहां से ऑक्सीजन सिलेंडर्स वगैरह मंगवाने पड़े थे। But because he was a doctor, इन्हें पता था, डॉक्टर राजेंद्र को पता था कि भाई जो कोविड जैसे पेंडेमिक्स हैं इनका एक पैटर्न होता है, और वो पैटर्न ये होता है कि एक वेव फिर दूसरी वेव फिर तीसरी वेव आती है। जब तक कि कोई परमानेंट इलाज किसी बीमारी का ना ढूंढ लिया जाए, किसी पेंडेमिक का इलाज ना मिल जाए, तब तक वेव्स में ये पेंडेमिक चलते रहते हैं। That was the only knowledge that he had which helped him prepare his strategy. So जब बाकी सारा देश सिर्फ एंटिसिपेट कर रहा था, सिर्फ अंदाजा लगा रहा था कि कोविड वेव शायद आ जाए, सेकंड कोविड वेव शायद आएगी, अखबारों में आना शुरू हुआ था कि शायद सेकंड कोविड वेव आ सकती है, उससे पहले ही डॉक्टर राजेंद्र ने अपनी सेकंड कोविड वेव की तैयारी शुरू कर दी थी। In fact first Covid wave अभी खत्म हो रही थी, उससे पहले ही सेकंड वेव की इन्होंने तैयारी शुरू कर दी। उसका रिजल्ट आज हम यहां पर डिस्कस करने वाले हैं। सो अगेन मैंने यहां पे लिखा भी है that he already anticipated the surge of second wave in near future, and उसका कारण था इनका मेडिकल बैकग्राउंड, जहां पर इनको जिस जिसका नॉलेज का इन्होंने भरपूर इस्तेमाल किया। ना इनको इनकी प्रिपरेशन थी जो कि फर्स्ट कोविड वेव के टाइम ही शुरू हुई सेकंड के लिए, और वॉर स्केल पे इन्होंने प्रिपरेशन की। और इन्होंने क्या-क्या काम किया उसमें, बेसिकली इन्होंने प्रायोरिटी बेसिस पे सबसे पहले तो ऑक्सीजन प्लांट्स जो हैं वो लगाए अपने डिस्ट्रिक्ट में। ऑक्सीजन प्लांट्स, अगेन आप सब जानते हैं क्योंकि आप सब कोविड देख चुके हैं, आप सब में से कई सारे लोगों ने अपने आसपास बहुत ही खास लोगों को जाते हुए देखा है, खोया है, तो आप लोग जानते हैं कि उस समय में ऑक्सीजन की सबसे बड़ी दिक्कत आई थी।
और ऑक्सीजन की अगर दिक्कत को मैनेज कर लिया गया कहीं पे तो वहां पर death rate was very you know limited और मिनिमल, और वैसा ही हमें nandurbar के केस में देखने को मिलता है। सो ही न्यू कि सेकंड वेव आएगी, ही ऑलरेडी प्रेडिक्टेड इट कि सेकंड वेव आएगी, और सेकंड वेव में भी इन्हें पता था कि सबसे ज्यादा जो जरूरी है that is the availability of oxygen. अगर वो हम यहां पर मेंटेन कर लेंगे तो हम बहुत सारे लोगों की जान बचा पाएंगे। अब ये इतना मामला सिंपल नहीं है जितना आपको देखने में लग रहा होगा कि सिर्फ ऑक्सीजन का इंतजाम कर लिया और जान बच गई, ऐसा नहीं है। ऑक्सीजन आ जाने से लोगों की जान नहीं बचती है, ऑक्सीजन का सही समय पर इस्तेमाल करना पड़ता है, कब इस्तेमाल करना है, कब नहीं करना है, कितना इस्तेमाल करना है, उसके लिए भी इन्होंने एंटिसिपेट किया और उसको भी आज हम यहां पे डिस्कस करेंगे। साथ ही में ही, ही is very much clear, इनका, इनका फंडा क्लियर है कि बॉस फंड्स होने से बात नहीं बनती है, फंड्स को मैनेज करना आना चाहिए और कैसे मैनेज किया जाता है वो आज आप यहां पे सीखोगे। साथ ही में किस तरह से लोगों को पार्ट ऑफ द सॉल्यूशन बनाना है उसका एक एग्जाम्पल हम यहां पे देखेंगे। साथ ही में टेक्नोलॉजिकल इनोवेशन या टेक्नोलॉजिकल इंटरवेंशन का किस तरह से फायदा उठाना है आप इनके केस में आज देखने वाले हो। ठीक है, चलिए। सो अगेन जैसे कि मैंने कहा कि भाई इनका फर्स्ट जो प्रायोरिटी थी वो थी ऑक्सीजन का इंतजाम करना। तो इन्होंने क्या किया, यहां पर इन्होंने ऑक्सीजन की तैयारी शुरू की। पहला प्लांट इन्होंने ऑक्सीजन का लगाया अपने डिस्ट्रिक्ट में, और वो पहला प्लांट जो है तभी लगा लिया था जब फर्स्ट कोविड वेव जो है वो डाउन जा रही थी। एक ऐसी सिचुएशन जहां पे किसी ने सोचा भी नहीं था कि सेकंड कोविड वेव आ सकती है। He was already preparing for the second Covid wave. Alright, so पहला इन्होंने जो प्लांट लगाया it was producing 600 litres of Covid, uh, oxygen per minute. But again ये जो डिस्ट्रिक्ट है इसकी पॉपुलेशन लगभग 20 लाख है, और 20 लाख पॉपुलेशन के लिए अगर आप एक प्लांट से चाहें कि वो मदद कर देगा, it is not going to help. But in any case इनको जो डर था वो ये सच होता है और सेकंड कोविड वेव आ जाती है। और सेकंड कोविड वेव के लिए भी इन्होंने अपने आप को, क्योंकि एक प्लांट तो इन्होंने लगा ही लिया था सेकंड कोविड वेव आने से पहले ही, but at the same time second Covid wave पहले इंडिया में नहीं आई थी। If you remember, second Covid wave पहले ब्राजील में आई, अमेरिका में आई, और वहां से इन्होंने पहले ही लेसन सीख लिया। और जैसे ही सेकंड कोविड वेव ब्राजील अमेरिका में आई, इन्होंने दूसरा कोविड प्लांट, अ, ऑक्सीजन प्लांट, तीसरा ऑक्सीजन प्लांट, ये तीन प्लांट खुद के लेवल पे लगाए, सरकारी लेवल पे लगाए। सो सेकंड कोविड वेव अभी ब्राजील में ही आई थी कि nandurbar district में ऑलरेडी तीन बड़े-बड़े ऑक्सीजन प्लांट्स जो हैं वो फंक्शनल हो चुके थे। सो एक तो ये बहुत बड़ी अचीवमेंट इनकी हमें देखने को मिलती है। सो थ-, थ्री को, अ, ऑक्सीजन प्लांट्स इन्होंने भारत में सेकंड कोविड वेव आने से पहले ही फंक्शनल कर दिए। एक और जो इनके केस में बहुत बड़ी अचीवमेंट देखने को मिलती है वो ये कि भाई इन्होंने दो बड़े-बड़े हॉस्पिटल्स को भी कन्विंस कर लिया कि वो एटलीस्ट अपने हॉस्पिटल की रिक्वायरमेंट को फुलफिल करने के लिए अपने अपने हॉस्पिटल में दो ऑक्सीजन प्लांट्स लगाएं।
बेशक छोटे लेवल पे लगा लें, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन ऑक्सीजन प्लांट लगा लें। सो इस तरह से वो दोनों हॉस्पिटल्स मान गए। सो तीन प्लस दो यहां पर हमें देखने को मिलता है कि पांच ऑक्सीजन प्लांट्स ऑलरेडी फंक्शनल हो गए जब सेकंड कोविड वेव आई उससे पहले ही। सो ये पहली लड़ाई इन्होंने पहले ही जीत ली। अगेन जैसे सुनजू कहते भी हैं, Sun Tzu the art of war में उन्होंने कहा भी है कि जो जीतते हैं वो लड़ाई लड़ने से पहले ही जीत कर जाते हैं, और जो हारते हैं वो लड़ाई के मैदान में जाकर देखते हैं कि क्या करना है, कैसे करना है। सो जो पहले प्रिपेयर करके गया वो ऑलरेडी लड़ाई जीत चुका है। सुनजू ने जो war, the art of war में बात कही है वो यहां पर इनके केस में हमें सच होती हुई दिखाई देती है। So five Covid, five oxygen plants के साथ ही वाज ऑलरेडी प्रिपेयर्ड कि सेकंड कोविड वेव से लड़ सकते हैं, जो कि स्केल में फर्स्ट कोविड वेव से काफी ज्यादा बड़ी हमें देखने को मिलती है। ना एक और यहां पर एग्जाम्पल इनसे देखने को मिलता है, एक लेसन हमें इनसे और जो सीखने को मिलता है वो ये कि कभी भी किसी भी पेंडेमिक सिचुएशन में या किसी भी पैनिक सिचुएशन में आप नी जर्क रिएक्शन नहीं दे सकते हो, specially when you are an IAS officer. जब आप एक आईएएस ऑफिसर हो तो आप नी जर्क रिएक्शन से काम नहीं कर सकते हो। ऐसा नहीं है कि कुछ प्रॉब्लम आ गई एकदम से आपने उसको नी जर्क रिएक्शन में क्विकली रिएक्ट कर दिया, वो नहीं कर सकते हो। वो इनके केस में हमें देखने को मिलता है। थोड़ा सा एक एग्जाम्पल से समझते हैं। एग्जाम्पल क्या है? बेसिकली बात यह है कि जैसे मैंने आपको कहा कि nandurbar जो है वो एक ट्राइबल डिस्ट्रिक्ट है। ट्राइबल डिस्ट्रिक्ट की 75% पॉपुलेशन जो है वो, आई मीन बेसिकली वो है ट्राइबल है, और उसमें 75% पॉपुलेशन जो है वो सरकार द्वारा प्रोवाइड की गई मेडिकल फैसिलिटीज पे डिपेंड करती है। So 75% of the population in Nandurbar district is dependent on the medical facilities provided by the government department. अब ऐसे में ये जो हॉस्पिटल्स हैं, जो सरकारी हॉस्पिटल है, जो मेन हॉस्पिटल है डिस्ट्रिक्ट का, उसका इस्तेमाल किया जाता है रोजमर्रा की मेडिकल रिक्वायरमेंट्स के लिए, जैसे प्रेग्नेंट वीमेन की डिलीवरी वहां होनी है, ओपीडी वहां चल रहा है, कोई इमरजेंसी केसेस आते हैं तो वहां पर चल रहे हैं। ऐसे में अगर कोई और होता तो शायद वो उस सरकारी हॉस्पिटल को कोविड फैसिलिटी में बदल देता, but he understood the ground realities. Pragmatic जिसको हम बोलते हैं ना कि प्रैग्मेटिक अप्रोच होनी चाहिए, वो इनके केस में देखने को मिलता है। He understood the ground reality. इनको पता चल रहा है कि भाई 75% पॉपुलेशन के लिए सरकारी हॉस्पिटल ही मेन सोर्स ऑफ मेडिसिन है, तो ऐसे में मैं इसको कोविड फैसिलिटी के रूप में नहीं बदल सकता। इन्होंने क्या किया, इन्होंने उस सरकारी हॉस्पिटल को एंड तक छुआ तक नहीं, इन्होंने एक हॉस्पिटल और उठाया जो कि आई हॉस्पिटल था, उसको एक 20 बेड की, 20 बेड की कोविड फैसिलिटी के रूप में चुना।
और उसके बाद इन्होंने वो जो सरकारी हॉस्पिटल है जो कि जनरल मेडिसिन के लिए काम आ रहा है उसे छोड़कर और नई कोविड फैसिलिटीज को डेवलप करना शुरू किया। That is also again before the second wave could come, ये अपनी ये सारी तैयारी पूरी कर रहे हैं। सो बेसिकली इन्होंने, जैसे कि मैंने आपको कहा कि क्योंकि 75% ऑफ द पॉपुलेशन जो है वो सरकारी हॉस्पिटल पे डिपेंडेंट थी, इसलिए उन्होंने वो सरकारी हॉस्पिटल को कोविड फैसिलिटी नहीं बनाया। क्योंकि जब कोविड फैसिलिटी बना दिया जाता है किसी हॉस्पिटल को तो उसमें केवल कोविड के मरीज ही रखे जा सकते हैं, नहीं तो बाकियों में वो डिजीज फैसले, अ, फैलने का खतरा रहता है। सो इन्होंने एक आई हॉस्पिटल को उठाया और उसको कोविड फैसिलिटी बनाया, 20 बेड की एक कोविड फैसिलिटी उसे बनाया और धीरे-धीरे करते हुए इन्होंने उस 20 बेड की जगह पर 200 बेड का एक फैसिलिटी बनाई and over the period of few months इन्होंने उस 200 बेड को लगभग 1300 बेड्स में कंप्लीटली कवर कर दिया, यानी कन्वर्ट कर दिया। सो 20 बेड से शुरू करके 1300 बेड तक का ये जो सफर था, ये बहुत बड़ा सफर है। ऐसी बात नहीं है कि बहुत ही इजी रहा, ये काफी बड़ा सफर रहा और कुछ महीने के अंदर अंदर इन्होंने ये सब अचीव करके दिखाया। कैसे अचीव करके दिखाया, कहां से फंड आया, वो भी मैं आपको यहां पर बताने वाला हूं, दिखाने वाला हूं। ऑलराइट, सो अगेन 1300 बेड का इन्होंने एक स्टॉक तैयार कर लिया कि भाई कोविड आया, कोविड में फिर वो 1300 बेड्स को बहुत ही, अ, एफिशिएंटली इस्तेमाल किया इन्होंने। नाउ इनकी एक और यहां पर अप्रोच रही, वो था कि आइसोलेशन के लिए जो कोविड पेशेंट्स होंगे उनके लिए आइसोलेशन के लिए अलग से हमें एक इंतजाम करना होगा। अब आप मेरे को बताओ कि आइसोलेशन क्यों करना होता है? कभी भी कोविड पेशेंट जब हम आइसोलेट कर रहे थे उन्हें, so what was the reason? You please tell me in the comment box कि क्यों हम कोविड पेशेंट्स को आइसोलेट कर रहे थे। What was the reason for isolation? क्यों हमने कोविड पेशेंट्स को आइसोलेट किया? What was the need felt? Why was the need felt to isolate? Please tell me in the comment box. Okay, Mayur कह रहे हैं कि sir this is my district, good. Now what was the reason? क्या रीजन है कि हमने कोविड पेशेंट्स को आइसोलेट करके रखा? To prevent rapid spread. Again जैसे कि यहां पर विभू ने कहा कि सर प्रिवेंट करना है हमें रैपिड स्प्रेड को, टू अवॉइड ट्रांसमिशन, ये एक कारण है, but that is not the only purpose. Again हम सब जानते हैं कि भाई कोविड पेशेंट्स को हमने आइसोलेट करके रखा टू प्रिवेंट द स्प्रेड, जैसे कि आप लोगों ने लिखा भी, but that is not the only reason. इनका सोच ही अलग है। ये क्या कह रहे हैं कि कोविड पेशेंट्स को आइसोलेट करना है ताकि उन्हें ऑब्जर्वेशन में रखा जा सके। ऑब्जर्वेशन में क्यों रखना है? ताकि टाइमली उन्हें ऑक्सीजन की सप्लाई दी जा सके। अभी मैं उसके ऊपर भी आऊंगा कि ऑक्सीजन की सप्लाई कितनी इंपॉर्टेंट है, कब देनी चाहिए कब नहीं देनी चाहिए, वो भी इन्होंने बताया। खैर इन्होंने आइसोलेशन कोचेस बनाए, आइसोलेशन सेंटर्स बनाए बेसिकली, जो कि हमें देखने को मिलता है कि 7000 आइसोलेशन बेड्स इन्होंने तैयार किए, जो कि स्कूल्स में, हॉस्टल्स में और साथ ही में जो होटल्स थे उन सब में इन्होंने वहां पर जो है क्या किया, आइसोलेशन सेंटर्स बनाए। इसके साथ साथ इन्होंने इंडियन रेलवे की भी मदद ली और इंडियन रेलवे ने इनको कुछ कोचेस प्रोवाइड किए, कुछ रेलवे के कोचेस प्रोवाइड किए जिसमें इन्होंने आइसोलेशन सेंटर्स बनाए। मैं उनकी कुछ फोटोग्राफ्स भी आपको दिखाऊंगा। सो 21 कोच इंडियन रेलवे ने इनको दिए और हर कोच में इन्होंने 16 पेशेंट्स का इंतजाम किया, 16 पेशेंट्स को रखा जा सकता था और हर कोच में बेड रोल, पिलो, नैपकिन्स वगैरह। और आप देखेंगे कि ऑक्सीजन सिलेंडर्स हर कोच में प्रोवाइड किए जा रहे हैं, टॉयलेट्स और टॉयलेट पेपर वगैरह। जैसे आप ये देखिए पीछे फोटोग्राफ भी देख पा रहे हैं। So it is a coach, basically उसी कोच में इन्होंने आइसोलेशन सेंटर बनाया है। आप ये देखिए, ये ट्रेन के बाहर का नजारा है, ये जो आप देख रहे हो दिस इज ट्रेन के बाहर का नजारा। हर कोच में इन्होंने कूलर्स वगैरह लगाए हैं। ऑलराइट, सो इस तरह से इंडियन रेलवे को इन्होंने अपना यूटिलाइजेशन किया इंडियन रेलवे के रिसोर्सेज का और आइसोलेशन सेंटर इन्होंने यहां पर बनाया। नाउ एक और फोटो मैं आपको दिखाता हूं, ये हमारे उस समय के जो रेलवे मिनिस्टर हैं डॉक्टर मिस्टर पीयूष गोयल, उनकी द्वारा ट्वीट ट्वीट किया गया था ये फोटोग्राफ्स। तो उन्होंने भी nandurbar का ये बताया था एग्जाम्पल कि किस तरह से nandurbar में इंडियन रेलवे के कोचेस को इस्तेमाल किया जा रहा है एज एन आइसोलेशन फैसिलिटी। आप देखिए ये रेलवे के कोच की छत कवर की गई ताकि अंदर गर्मी ना रहे। रेलवे के कोच में आप देखिए ऑक्सीजन सिलेंडर्स आ गए, बाहर कूलर्स लगा दिए गए और किस तरह से बेडिंग यहाँ पे प्रोवाइड की जा रही है। सो अगेन बहुत ही attentively he is providing for isolation centres. Isolation के लिए बेड्स इन्होंने तैयार किए और जैसे कि मैंने आपको कहा कि आइसोलेशन के लिए क्या एम था, तो आपने कहा कि सर प्रिवेंट द मैक्सिमाइजेशन और prevent the spread of Covid, but that is not the primary aim. Mind you, that is not the primary aim in this case. इनका क्या कहना था? इनका कहना था कि सर देखो, oxygen is a very precious resource. ये सिंपल है, इनका फंडा क्लियर है कि ऑक्सीजन जो है वो बहुत ही प्रेशियस रिसोर्स है। अगर एक कोविड पेशेंट है, आप उसे ऑब्जर्वेशन में रखो, ऑब्जर्वेशन में जैसे ही उसका सैचुरेशन लेवल ऑफ ऑक्सीजन जो है वो कम होना शुरू करे, आप उसे तुरंत ऑक्सीजन के सिलेंडर्स प्रोवाइड करो या ऑक्सीजन प्रोवाइड करो। And that is the main purpose कि इन्होंने आइसोलेशन सेंटर पे इतना जोर दिया। 7000 आइसोलेशन बेड इन्होंने अपने डिस्ट्रिक्ट में बनाए और उसका भरपूर इस्तेमाल किया। क्यों? ताकि किसी भी पेशेंट की ऑक्सीजन थोड़ी सी भी डाउन जा रही है रिक्वायर्ड से, उसे तुरंत ऑक्सीजन फैसिलिटीज प्रोवाइड कराई जा सके। क्यों? उसका भी कारण है। ये खुद कहते हैं कि अगर ऑक्सीजन को हम अर्ली स्टेज में प्रोवाइड कर दें तो एक पेशेंट को जान बचाने के लिए 5 से 7 लीटर ऑक्सीजन चाहिए।
लेकिन अगर हम वेट करें कि पेशेंट को अभी क्रिटिकल हो जाएगा तब उसको ऑक्सीजन देंगे, नहीं तो रिकवरी हो जाए क्या पता, तो अगर क्रिटिकल पेशेंट को आप ऑक्सीजन देते हो तो उसी पेशेंट की जान बचाने के लिए आपको 50 से 60 लीटर यानी कि 10 टाइम ज्यादा, 10 गुना ज्यादा ऑक्सीजन देनी पड़ती है। सो इनका फंडा क्लियर है कि हमें आइसोलेशन सेंटर बनाने हैं, केवल इसीलिए नहीं कि हमें स्प्रेड रोकना है, वो तो रोके रुकेगा ही रुकेगा, बट हमारा जो मेन फंडा है जान बचानी है और टाइमली इंटरवेंशन करना है कि भाई ऑब्जर्वेशन में रख के उन्हें समय से पहले ही ऑक्सीजन दे दी जाए ताकि दिक्कत ज्यादा ना बढ़े। सो वो यहां पर मैंने लिखा भी है कि क्यों इन्होंने ऑक्सीजन सेंटर्स बनाए या आइसोलेशन सेंटर्स बनाए। खैर वो हमें यहां पे देखने को मिलता है। दूसरा, जैसे कि मैंने आपको कहा, इन्होंने अपने इंटरव्यू में भी बताया है कि हमें ऑक्सीजन को भी ऑप्टिमली यूज करना था। जैसे कि इन्होंने यहां पे लिखा भी कि भाई अगर हम देखें कि एक पेशेंट जो कि क्रिटिकल हो चुका है तो उसके केस में मैक्सिमम ऑक्सीजन वेस्ट होती है। जैसे मान लीजिए एक पेशेंट है, क्रिटिकल हो गया, तो उसको आप 10 लीटर ऑक्सीजन देते हो, वो यूज करेगा शायद 1 लीटर। लेकिन जो पेशेंट शुरुआती स्टेज में अगर आप उसे ऑक्सीजन दे रहे हो तो वो 70% जो ऑक्सीजन है 1 लीटर की वो यूज कर लेगा। सो ये एक कारण था जो कि अर्ली स्टेज में इन्होंने कहा कि हमें ऑक्सीजन देनी पड़ती है, इसलिए आइसोलेशन सेंटर भी इन्होंने बनाया कि ऑब्जर्वेशन में पेशेंट्स को रखा जा सके। दूसरा होता है मल्टीप्लिकेशन ऑफ फोर्स। देखिए आप आईएएस ऑफिसर हैं, मैंने आपके साथ कई सारी केस स्टडीज यहां पर डिस्कस की हैं। हमने कई सारी केस स्टडीज में ये कहा है कि भाई हमें हमेशा जो वहां के यंगस्टर्स हैं, वहां की जो पॉपुलेशन है, जिस एरिया में कोई डिजास्टर आया वहां की पॉपुलेशन को पार्ट ऑफ द सोल्यूशन बनाने पे ध्यान देना चाहिए। एज अ लीडर आपकी ये कैपेसिटी होनी चाहिए। वो इनके केस में भी देखने को मिलता है। इनका मैं इंटरव्यू भी सुन रहा था and he was very much clear, he said कि सर देखो 30 से 50 40 के पास जो है हमारी परसेंटेज ऑफ जो वर्क फोर्स है वो मिसिंग है। बेसिकली सरकार की तरफ से जो हमें स्टाफ प्रोवाइड होना चाहिए था, मेडिकल स्टाफ प्रोवाइड होना चाहिए था, उसमें 30 टू 40% अभी वैकेंसीज फुल नहीं हुई थी। ऐसे में डॉक्टर्स और नर्सेज हमारे पास कम थी। तो हमने क्या किया, resource optimisation, human resource optimisation के ऊपर काम किया। हमने यहाँ पर डॉक्टर्स और नर्सेज को केवल और केवल वही फंक्शन करने के लिए रखा जो कि उस जो जिसमें उनका एक्सपर्टीज था। जैसे कि डॉक्टर और नर्सेज जो हैं वो आपके स्वैब टेस्ट करेंगे, डॉक्टर्स या फिर नर्सेज आपको वैक्सीनेशन प्रोवाइड करेंगे, आपका ट्रीटमेंट करेंगे। इसके अलावा डॉक्टर्स और नर्सेज को हमने ओवरबर्डन किया नहीं, बाकी जो भी काम थे उसके लिए हमने नॉन मेडिकल स्टाफ की मदद ली। नॉन मेडिकल स्टाफ में किसकी मदद ली सर? तो नॉन मेडिकल स्टाफ में इन्होंने यहां पे बताया कि हमने यहां पर ग्राम सेवक्स की मदद ली, हमने टीचर्स की मदद ली, जो हमारे सरकारी डिपार्टमेंट्स है, बाकी के सारे सरकारी डिपार्टमेंट्स है, चाहे वो कोऑपरेटिव सोसाइटीज हैं या फिर पीडब्ल्यूडी है, वाटर डिपार्टमेंट है, एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट है, उनके जो ऑफिसर्स थे उनको भी बाकी सब काम करने से मना करके हमने उनकी भी यहां पर मदद ली। सो अगेन इन्होंने स्टाफ को भी दो पार्ट्स में डिवाइड किया, एक तो मेडिकल स्टाफ और दूसरा क्या था, नॉन मेडिकल स्टाफ।
अब मेडिकल स्टाफ को इन्होंने क्या किया, केवल और केवल वही काम दिया जो कि मेडिसिन से रिलेटेड था, जैसे कि इंजेक्शन लगाना, किसी को वैक्सीनेशन लगाना या ट्रीटमेंट करना। जो नॉन मेडिकल स्टाफ था उन्हें इन्होंने रेस्ट ऑफ द वर्क जो है वहां पे दे दिया। अब ऐसे में क्या हुआ कि जो जिसमें स्पेशलाइज्ड है वो वो कर रहा है, उसके स्पेशलाइजेशन का फायदा सबको मिल रहा है, और बाकी का जो स्टाफ है वो जनरलाइज्ड काम जो है वो बाकी के स्टाफ को दिया गया या फिर वॉलंटियर्स को दिया गया। जैसे कि पेशेंट्स को ट्रेस करने का काम, पेशेंट्स को घरों से आइसोलेशन सेंटर में लाने का काम, आइसोलेशन सेंटर में जो पेशेंट्स हैं उनकी केयर करने का काम, या फिर और बाकी के जितने भी एंसिलरी वर्क्स थे उस समय पेंडेमिक से जुड़े हुए, वो इन्होंने नॉन मेडिकल स्टाफ को दिया, जिसमें मैं आप, आपको दोबारा बता देता हूं, ग्राम सेवक्स आ गए, टीचर्स आ गए, या जो बाकी के डिपार्टमेंट के ऑफिसर्स थे, क्लर्क्स वगैरह थे, उन सबको इन्होंने इसमें, सो इससे दो फायदे हुए। फायदा पहला तो ये हुआ कि सारा का सारा जो गवर्नमेंट महकमा था, जितने भी गवर्नमेंट के महकमे हैं, डिपार्टमेंट्स हैं, वो सारे के सारे एफिशिएंटली यूटिलाइज हो गए इस कोविड वेव में। लोगों को गवर्नेंस एक्चुअल में फील होती है कि वाकई में गवर्नमेंट या सरकार हमारा काम कर रही है, हमारी मदद कर रही है, हमारे लिए खड़ी है। सो, एक तो ये फायदा हुआ। दूसरा, जो मेडिकल स्टाफ था उसकी स्पेशलाइजेशन का फायदा मरीजों तक पहुंचा, जो कि एक बहुत ही इंपॉर्टेंट इंटरवेंशन थी और लोगों की जान बचने में काफी सहायता मिलती है इस कदम से। So this is how multiplication of force and optimization of work force हमें इनके केस में देखने को मिलता है। दूसरा, technological intervention. Again he knew कि ये जो कोविड की सिचुएशन है इसमें पैनिक ज्यादा है और एक्चुअल में जो प्रॉब्लम है वो इतनी बड़ी नहीं है जितना कि पैनिक है। पैनिक से किस तरह से बचाया जाए उसके लिए इन्होंने टेक्नोलॉजी की मदद ली। इन्होंने टेक्नोलॉजी की कैसे मदद ली? इन्होंने एक डेडिकेटेड वेबसाइट बनाई। वो डेडिकेटेड वेबसाइट पे रियल टाइम बेसिस पे आपको ये प्रोवाइड किया जा रहा है इंफॉर्मेशन कि कौन सी जगह पर किस हॉस्पिटल में कितने बेड्स वेकेंट हैं, कितनी ऑक्सीजन अवेलेबल है, वैक्सीनेशन की क्या सिचुएशन है, कितनी वैक्सीनेशन चल रही है, कहां पहुंच चुकी है, कहां नहीं पहुंची है। और अगर आपको कोई भी सवाल पूछना है उसके लिए इन्होंने डेडिकेटेड हेल्पलाइन बनाई। सो हेल्पलाइन पे आप कॉल कर सकते हैं। हेल्पलाइन पे कॉल करके आप बता सकते हैं कि जी हमारा पेशेंट है, उसकी तबीयत बहुत ज्यादा खराब हो गई है, तुरंत एम्बुलेंस आएगी, एम्बुलेंस में जो जो वहां का स्टाफ है वो आएगा, उन्हें लेगा और उनको आइसोलेशन सेंटर में ले जाएगा। आपको ये हेल्पलाइन ऐसी मिलेगी कि आपको उसमें 100% जवाब मिलेगा ही मिलेगा। हेल्पलाइन पे एक डेडिकेटेड पूरी टीम बैठी है जो कि आपको जवाब दे रही है। सो रियल टाइम बेसिस पे जो इंफॉर्मेशन कम्युनिकेशन का काम है, जो कि एक तो पैनिक होने से बचाता है, मिस इंफॉर्मेशन फैलने से बचाता है, उसके ऊपर भी इनका काफी ज्यादा फोकस रहा इस केस में, जो कि वाकई में कमेंडेबल था। इसलिए आप देखते हैं कि इस, इस डिस्ट्रिक्ट में उतना पैनिक हमें देखने को नहीं मिलता है और बहुत सारे लोग पैनिक का शिकार होकर भी अपनी जान गंवाते हैं, वो यहाँ पर मिनिमल हमें देखने को मिलता है because efficient utilization of resources हमें यहाँ पर देखने को मिलता है। सो ऑनलाइन कंट्रोल रूम एक और बड़ी बड़ी अचीवमेंट रहा। वेबसाइट तो था ही था, डेडिकेटेड वेबसाइट जो कि एक डैशबोर्ड की तरह काम कर रहा है, एंड तीसरा था हेल्पलाइन। ऑनलाइन कंट्रोल रूम का भी क्या पर्पस था वो भी मैं आपको बता देता हूं।
बेसिकली ऑनलाइन कंट्रोल रूम का फंक्शन था कि कोऑर्डिनेशन को मेंटेन करना। मान लीजिए डिस्ट्रिक्ट के एक एरिया में हॉस्पिटल्स जो बेड्स हैं वो कम हैं, तो ऑनलाइन कंट्रोल रूम दूसरे बेड हॉस्पिटल से बात करेगा, वहां पर अवेलेबिलिटी है तो फटाफट से पेशेंट्स को वहां से दूसरे हॉस्पिटल में भेज दिया जाएगा। इसी तरह से ऑक्सीजन की अवेलेबिलिटी, वैक्सीनेशन की availability, everything was controlled centrally from this district control room. So this is how it worked. Alright, so ये भी एक बहुत ही इंपॉर्टेंट इंटरवेंशन हमें देखने को मिलती है। फिर आती है जी बात मैनेजमेंट ऑफ फंड्स की। डॉक्टर राजेंद्र का फंडा क्लियर है। ही सेज कि फंड्स की availability is not the issue. बिल्कुल फंड्स की अवेलेबिलिटी इशू नहीं है, फंड्स आपको भर भर के मिल जाते हैं, आपको उन्हें मैनेज करना आना चाहिए, that is what is required. So सबसे पहले तो हम ये देख लेते हैं कि इन्होंने फंड्स का इस्तेमाल कहां से, आई मीन कहां से इन्होंने इकट्ठे किए फंड्स। तो इन्होंने फंड्स को जो है अलग-अलग सोर्सेज से इकट्ठा किया। बेसिकली खर्चे बहुत थे कोविड के टाइम पे, इन्हें ऑक्सीजन प्लांट के लिए भी पैसा चाहिए था, इन्हें बेड्स के लिए पैसा चाहिए था, वेंटिलेटर्स के लिए पैसा चाहिए, वैक्सीनेशन के लिए चाहिए, मेडिसिन के लिए चाहिए, एंड डॉक्टर्स की फी या फिर आप कहेंगे कि नर्सेज की तनख्वाह, ये सब के लिए पैसा चाहिए था। भाई फंड्स तो बहुत ज्यादा चाहिए थे। तो इन्होंने क्या किया, इन्होंने डिफरेंट डिफरेंट सोर्सेज से पैसा इकट्ठा किया, जैसे कि नेशनल रूरल हेल्थ मिशन का कुछ पैसा था, disaster and district planning and development fund का पैसा था, या फिर स्टेट डिजास्टर रिलीफ फंड का पैसा था। सो अलग-अलग पैसे को इन्होंने इकट्ठा किया और अलग-अलग पर्पसेस के लिए इस्तेमाल किया। सो सी एस आर सबसे बड़ा इनका एक और जो यहां पर रहा पैसे का सोर्स, वो था corporate social responsibility. Corporate social responsibility की तो मैं आपको यहां पर एक एग्जांपल भी देता हूं कि एक ही कंपनी ने, इनके डिस्ट्रिक्ट की एक ही कंपनी ने इन्हें 30 एम्बुलेंसेस जो है वो प्रोवाइड कराई। 30 एम्बुलेंस एक ही कंपनी इन्हें डिस्ट्रिक्ट में प्रोवाइड करवा रही है under corporate social responsibility fund. आप देखिए कितने एफिशिएंटली इन्होंने कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी फंड को इस्तेमाल किया। 30 एम्बुलेंसेस, दो जो वो होते हैं ना डेड बॉडीज को कैरी करने के लिए शव वाहन, वो भी उस कंपनी के द्वारा इनको प्रोवाइड कराए गए। साथ ही में इन्होंने क्या किया, नगर पालिका और जो ग्राम पंचायत हैं उन्हें भी कहा कि आपके पास भी कुछ फंड्स हैं, आप उसका भी इस्तेमाल कीजिए। सो नगर पालिका और जो ग्राम पंचायत थी उनको ये आदेश दिए गए कि आप अपने पैसे से कुछ महीनों के लिए कुछ जो व्हीकल्स हैं उन्हें किराए पर ले लो। जैसे कि एक नगर पालिका को कहा कि आप 2 या 3 व्हीकल्स को किराए पे ले लो, उन व्हीकल्स को थर्टी थाउजेंड रुपीज पर मंथ किराए पे लिया गया और उनका इस्तेमाल किया गया एज एन एम्बुलेंस। सो लगभग लगभग 30 एम्बुलेंस इन्हें मिल जाती हैं इस सीएसआर के अंडर, और लगभग 30 से 40 जो एम्बुलेंस है वो इन्होंने नगर पालिका और जो ग्राम पंचायत हैं उनके पैसे से उन्हें ही इंतजाम करने के लिए कहा, ताकि नगर पालिका के पास अपनी कुछ एम्बुलेंसेस रहे मौके पर, ग्राम पंचायत के पास अपनी एम्बुलेंस रहे और इस तरह से एंबुलेंस की जो संख्या थी वो लगभग 70 से 80 के बीच में पहुंच जाती है, जो कि एक डिस्ट्रिक्ट के लिए काफी हो जाती है उस समय में जब कोविड था। सो इस तरह से इन्होंने किराए पर भी एंबुलेंस वगैरह का इंतजाम किया। और आप देख रहे हैं कि फंड्स की एफिशिएंट मैनेजमेंट, आप देखो एक ही बार में एक कंपनी ने इन्हें 30 एंबुलेंस दे दी, वो कंपनी ने पैसा अपनी जेब से दिया, लेकिन डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन के पास इतना पैसा नहीं है कि वो एंबुलेंस के लिए भी पैसा इकट्ठा करें। सो इन्होंने फटाफट से अपना जो इस्तेमाल किया, दिमाग कह लो या अपनी समझदारी का इस्तेमाल किया, और नगर पालिका और जो ग्राम पंचायतें हैं, बड़ी ग्राम पंचायतें, उन्हें भी आदेश दिए कि भाई अपने एरिया से जो है किराए से उठाओ व्हीकल्स को और उसे इस्तेमाल करो एज अ एम्बुलेंस। तो ये यहां पर हमें देखने को मिलता है। दूसरी बात ये कि भाई पैसे का अलग-अलग सोर्स तो मैंने आपको बताया, but how to utilise that funds, how to use those funds, उसका भी इन्होंने बहुत ही बढ़िया एग्जाम्पल यहां पर हमें दिया। किस तरह से, चलिए देखते हैं। ये कहते हैं कि देखो ऑक्सीजन प्लांट जो हैं वो हर ऑक्सीजन प्लांट की जो कीमत है लगभग 85 लाख रुपीस है। हमने डिस्ट्रिक्ट के जो फंड से ऑक्सीजन प्लांट लगाए वो लगभग 3 ऑक्सीजन प्लांट लगाए, सो लगभग अराउंड 2.5 सीआर के पास हमारा खर्चा जो है वो ऑक्सीजन प्लांट के लिए ही हो जाता है। He said कि ऑक्सीजन प्लांट के लिए बड़ी रकम चाहिए, तो उसके लिए हमें ये ढूंढना पड़ा कि हमारा सबसे बड़ा सोर्स ऑफ फंडिंग क्या है। तो हमें समझ आया कि हमारा जो सबसे बड़ा सोर्स ऑफ फंड है वो है डिजास्टर रिलीफ फंड। जो स्टेट डिजास्टर रिलीफ फंड है वो सबसे बड़ा फंड है, वो हमारा सबसे बड़ा सोर्स ऑफ फंड्स है। तो उसका जो भी पैसा था वो हमने ऑक्सीजन प्लांट्स में लगाया। उसके बाद इन्होंने कहा कि डॉक्टर्स का पैसा, बेड्स का पैसा, मैट्रेसेस का पैसा, ये सारा पैसा कहां से आएगा? तो इन्होंने कहा कि इसके लिए हमने यूज किया नेशनल रूरल हेल्थ मिशन का जो हमें फंड मिला हुआ था। इसी तरह से हमने देखा कि एम्बुलेंस कहां से आ रही है, एम्बुलेंस सीएसआर से आ रही है, कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी फंड से आ रही है, नगर पालिका के फंड से आ रही हैं, ग्राम पंचायत के फंड से आ रही हैं। सो ही ही रियलाइज्ड कि भाई हमें सोर्स को एलोकेट करना पड़ेगा और हर रिक्वायरमेंट के लिए, जैसे मान लो ये हमारी लिस्ट है, हमारी रिक्वायरमेंट्स की लिस्ट है, सो रिक्वायरमेंट 1 2 3 और ये फंड्स हैं, फंड्स 1 2 3 4, इस तरह से फंड्स हैं। तो मैच कर दिया इन्होंने कि इसका पैसा यहां से आएगा, इसका पैसा यहां से आएगा। इस तरह से वेरी एफिशिएंटली मैनेज्ड सिस्टम आप कह सकते हैं कि फंड्स को भी एफिशिएंटली मैनेज किया, जिसकी वजह से कोई दिक्कत नहीं आई, कोई प्रॉब्लम यहां पर हमें देखने को नहीं मिलती है। फिर आता है सबसे इंपॉर्टेंट काम। देखिए वैक्सीनेशन का बहुत बड़ा डर रहा लोगों में, लोगों को भारी हो जाता था, लोगों के लिए मुश्किल हो जाता था कि अपने घर से निकलकर वो हॉस्पिटल आए, क्योंकि डर रहता है कि हॉस्पिटल जाएंगे तो वहां पर कोविड के मरीज हो सकते हैं और कोविड फैल सकता है। तो लोग आने से डरते थे, लोगों के लिए आना मुश्किल हो जाता था। ट्राइबल डिस्ट्रिक्ट है, वैसे भी 75% जो पॉपुलेशन है वो ट्राइबल है, तो हिली टेरेन से आना मुश्किल था उनके लिए। इन्होंने क्या किया, इन्होंने लोगों तक जाना शुरू कर दिया, लोगों को बुलाने की बजाय अपने स्टाफ को इन्होंने लोगों को भेजना शुरू कर दिया, लोगों तक पहुंचाना शुरू कर दिया। अब होगा क्या, स्टाफ घर घर जा रहा है और लोगों को वैक्सीनेशन लगा रहा है, खास करके जो अर्ली स्टेज में वैक्सीनेशन लगनी थी। तो इफ यू रिमेंबर, हमने देखा कि जो 45 साल से ज्यादा के लोग थे उन्हें वैक्सीनेशन लगनी थी। तो 45 साल के ज्यादा जो उम्र के लोग हैं उन्हें वैक्सीनेशन लगाने के लिए इन्होंने घर घर अपना मेडिकल स्टाफ जो नर्सेज हैं उन्हें भेजना शुरू किया। और आप देखते हैं कि it became one of the earliest districts जिसमें सबसे ज्यादा वैक्सीनेशन की पेनिट्रेशन थी और सबसे क्विक पेनिट्रेशन हमें देखने को मिलती है। So one of the earliest districts बन जाता है हमारा ये जो nandurbar district है, जहां पर वैक्सीनेशन सबसे ज्यादा लगाई जा रही है और सबसे पहले लगाई जा रही है, क्विकेस्ट लगाई जा रही है। उसका कारण इन्होंने क्या था, रिवर्स कर दिया सारा मैकेनिज्म। जहां पर लोगों को आना था हॉस्पिटल में, अब लोगों के पास वैक्सीनेशन घर पे बैठे पहुंच रही है। सो जो नहीं आ सकते या जो डरे हुए थे उन तक भी वैक्सीनेशन पहुंच रही है, उसका इंतजाम इन्होंने किया। वही मैंने यहां पे लिखा that instead of calling people to us for vaccination, we allotted 16 vehicles to every part of district to give vaccination. So her part में 16 व्हीकल्स का इंतजाम किया ताकि जो वैक्सीनेशन है हर घर पहुंच सके। This way people didn't have to travel on hilly terrains. We roped in teachers and sarpanches to spread the word about the seriousness of the situation and it worked. So again आप देखिए अवेयरनेस के लिए भी यहाँ पे इन्होंने मदद ली, टीचर्स की मदद ली। अगेन जो स्कूल होता है ना, गांव का स्कूल होता है, उसके जो टीचर्स होते हैं उनकी बात सुनी जाती है, उनके जो टीचर्स होते हैं लोगों उन पे रिलाय करते हैं, उन पे भरोसा करते हैं। सो जो गांव के टीचर्स थे उनकी मदद ली गई और जो गांव का सरपंच है उनकी मदद ली गई लोगों तक अवेयरनेस पहुंचाने के लिए, लोगों को वैक्सीनेशन के लिए रेडी करने के लिए। अगेन वेरी नाइस इनिशिएटिव, लोगों को जो एटीट्यूड था वैक्सीनेशन के प्रति, जो डर था वैक्सीनेशन को लेकर, उसे निकालने में इन्होंने टीचर्स और सरपंचेस की मदद ली। Alright, so that is also there. In this way, the district became one of the few with the highest and the quickest penetration of vaccination in the country. तो ये था हमारा आज का केस स्टडी जो कि हमने देखा, जो कि हमने डॉक्टर राजेंद्र जो कि आईएएस ऑफिसर 2013 बैच के हैं उनके बारे में देखा। मैं एक बार फिर से आपको बताना चाहूंगा कि किस तरह से इन्होंने एक अपनी एक ही स्ट्रेटजी थी इनकी कि preparedness is the key. He knew कि अगर आप प्रिपेयर्ड हो किसी भी क्राइसिस को लेकर तो आपने आधी से ज्यादा जंग जो है जीत ली है। जैसे कि सुनजू ने कहा कि those who win the battle they already win it even before starting the battle. So that is the pure case of you know this quotation जो कि हमने यहाँ पर इस एग्जाम्पल में देखा। एंड पूरे देश के लिए ये डिस्ट्रिक्ट जो है एक मिसाल बना। अगेन इनका मॉडल जो है बाकी सारे डिस्ट्रिक्ट्स में भी रेप्लिकेट करने की कोशिश की गई।
This is one of the cases जो कि आप अपने एग्जामिनेशन में भी लिखकर आ सकते हो। सो डॉक्टर राजेंद्र भरूद जो एक आईएएस ऑफिसर हैं, उनका ये केस हमने यहाँ पर देखा। आई होप कि आपको ये केस पसंद आया होगा। इफ यू लाइक्ड इट तो आप इसे थम्स अप दे सकते हैं। आपको पीपीटी मैं यहाँ पे भेजने वाला हूँ, सो दैट इज दी प्लेस जहाँ पर आपको इसकी पीडीएफ या पीपीटी मिल जाएगी, तो आप यहाँ से डाउनलोड कर लीजिएगा। आप यहाँ पे मुझे मैसेज भेज सकते हैं। Thank you Ankita for sending this beautiful case जो कि आज हमने डिस्कस किया। एंड, uh, कल से हमारी इसमें क्लासेस जो हैं वो आप देखने को मिलेंगी आपको। आप इसको ज्वाइन करना चाहें तो आप कर सकते हैं। सो, आज ये बैच इनफैक्ट आज शुरू हो गया है, तो आज आप इसे ज्वाइन कर सकते हैं, ठीक है। चांद लाइव का कोड इस्तेमाल करके ज्वाइन कर सकते हैं। Thank you very much. And आप अपने सजेशंस भेज सकते हैं, कहाँ पर भेजेंगे आप, यहाँ पर अपने सजेशन भी भेज दीजिए, सॉरी यहाँ पे भेज दीजिए, यहाँ पे भेज दो, कोई दिक्कत नहीं है। और उसके लिए हम यहाँ पर, अ, आपकी जो सजेशन होंगी उससे भी हम एक केस लेकर आएंगे। कल फिर मिलेंगे भाई, और, और कल तक के लिए thank you very much. And this Diwali give yourself the knowledge gift as gift. कल मिलेंगे, कल तक के लिए thank you and see you tomorrow, bye, thank you.